Hello friends, कैसे हो आप? मेरा नाम है नवीन और आप देख रहे हैं न्यू वर्ल्ड YouTube channel. दोस्तों आप सभी के लिए गुड न्यूज है, एप्पल की तरफ से आ चुकी है नई वैकेंसीज। जी हां फ्रेंड्स, आज के ये वीडियो काफी खास होने वाला है आप सभी स्टूडेंट्स के लिए, क्योंकि आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे एप्पल की लेटेस्ट रिक्रूटमेंट के बारे में। सो फ्रेंड्स, यहां पर आपको बताएंगे कि सिलेक्शन प्रोसेस क्या है, कौन कौन से स्टूडेंट्स एलिजिबल हैं, आवेदन कब से कब तक चलेंगे, सारी जानकारी आपको डिटेल्स में मिलने वाली है। साथ ही साथ आपको बताएंगे कि आपको एप्पल की इन वैकेंसी के लिए अप्लाई कैसे करना है ऑनलाइन। तो दोस्तों अगर आप अप्लाई करना चाहते हैं ऑनलाइन तो स्टेप बाय स्टेप आपको पूरी जानकारी मिलने वाली है। प्लीज वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा और अगर अभी तक आपने वीडियो को लाइक नहीं किया है तो जल्दी से लाइक कर दें, क्योंकि लाइक करने से हमें मोटिवेशन मिलता है और इसी प्रकार आपको वैकेंसीज की अपडेट सबसे पहले देते हैं। तो प्लीज वीडियो को लाइक करें, दोस्तों में शेयर करें। इसी प्रकार लेटेस्ट रिक्रूटमेंट की अपडेट के लिए आज ही हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो के नीचे लाल बटन को दबाएं, साथ ही साथ घंटी का बेल आइकन जरूर दबाएं। प्लीज वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा। तो चलिए फ्रेंड्स फटाफट से आगे बढ़ते हैं, बात करते हैं आज की लेटेस्ट रिक्रूटमेंट के बारे में जो कि निकाली जा रही है एप्पल की तरफ से। जी हां फ्रेंड्स, जैसा कि आप और मैं हम सब जानते हैं कि एप्पल एक बहुत ही बड़ा ब्रांड है, एक बहुत ही बड़ी कंपनी है। तो दोस्तों अगर आप इस कंपनी में, इस ब्रांड में जुड़ करके अच्छा खासा पैसा कमाना चाहते हैं तो आज के इस वीडियो में लास्ट तक बने रहिएगा। हम आपको एप्पल की नई वैकेंसी की पूरी जानकारी देंगे। इस वैकेंसी के लिए आपको ऑनलाइन फॉर्म कैसे भरना है स्टेप बाय स्टेप, वो आप सभी के लिए काफी इंपॉर्टेंट है। तो वीडियो को बिल्कुल भी स्किप मत कीजिएगा, लास्ट तक वीडियो को देखेगा। और फ्रेंड्स सबसे अच्छी बात यह है कि एप्पल की इस वैकेंसी में आपकी कोई भी एग्जाम नहीं होगी, डायरेक्ट सिलेक्शन होगा, परमानेंट जॉब है, सीधी भर्ती है। यहां पर आपसे एप्लीकेशन फीस भी नहीं ली जा रही है, बिल्कुल फ्री में आप अप्लाई कर सकते हैं। सैलरी जो आपको मिलेगी अराउंड 45,000 प्लस आपको सैलरी देखने को मिलेगी। और इस वैकेंसी के लिए ऑल ओवर इंडिया के स्टूडेंट्स जो हैं अप्लाई कर सकते हैं, एलिजिबल हैं, ठीक है। मेल और फीमेल दोनों ही स्टूडेंट्स एलिजिबल हैं, आवेदन कर सकते हैं। सो फ्रेंड्स इस वैकेंसी की पूरी जानकारी और आवेदन करने का लिंक मिलेगा आपको हमारी Official Website पर tips viral buzz dot X Y Z पर। तो आज ही गूगल में सर्च करें tips viral buzz dot X Y Z. जैसे ही आप गूगल में सर्च करेंगे आप सीधा हमारी Official Website पर आ जाएंगे। सो फ्रेंड्स हम सीधा आ चुके हैं हमारी Official Website पर और आज के इस वीडियो में हम बात कर रहे हैं एप्पल की लेटेस्ट रिक्रूटमेंट के बारे में। सो फ्रेंड्स यहां पर कौन सी पोस्ट पे नोटिफिकेशन जारी किया गया है वो आप यहां पर देख सकते हैं। मैनेजमेंट एसोसिएट की पोस्ट पे नोटिफिकेशन आ चुका है। अप्लाई केवल आपको फ्रेंड्स ऑनलाइन ही करने होंगे। आवेदन ऑलरेडी स्टार्ट हो चुके हैं, as soon as possible last date है। अप्लाई केवल आपको ऑनलाइन करना है। ऑल ओवर इंडिया के मेल और फीमेल कैंडिडेट्स अप्लाई कर सकते हैं। यहां पर सिलेक्शन प्रोसेस में फ्रेंड्स आपकी कोई भी एग्जाम नहीं होगी, केवल इंटरव्यू के माध्यम से आपका सिलेक्शन रहेगा। वहीं सैलरी आपको मिलेगी good salary as per rules, जो कि एप्पल के रूल्स के मुताबिक होगी। काफी अच्छी सैलरी होगी, काफी हैंडसम सैलरी होगी। वहीं एजुकेशन क्वालिफिकेशन जो है यहां पर ग्रेजुएट डिग्री अगर आपके पास है रिलेवेंट फील्ड के अंदर तो आप अप्लाई कर सकते हैं, या फिर अगर आप एमबीए पास है डिग्री अगर आपके पास में रिलेवेंट डिसिप्लिन में तो आप अप्लाई कर सकते हैं। और फ्रेंड्स यहां पर आपके लिए कौन सी की क्वालिफिकेशन है वो पूरी जानकारी यहां पर दी गई है, जैसा कि आप यहां पर चेकआउट कर सकते हैं कि आपके पास में की क्वालिफिकेशंस क्या होनी चाहिए। और साथ ही साथ आपको जॉब डिस्क्रिप्शन के बारे में भी ध्यान देना चाहिए कि यहां पर जॉब की डिस्क्रिप्शन क्या है, किस प्रकार यहां पर जॉब जॉब रहेगा, किस प्रकार आपको काम करना होगा, किस प्रकार यहां पर जो फंक्शन है जॉब का पूरा रहेगा, वो सारी जानकारी हमारी Official Website पर आकर के भी आप चेकआउट कर सकते हैं। और सबसे इंपॉर्टेंट बात की अप्लाई आपको कैसे करना है वो भी हम आपको बताते हैं। तो दोस्तों आवेदन जो है ऑलरेडी स्टार्ट हो चुके हैं, as soon as possible last date है। अब आपको बताते हैं अप्लाई कैसे करना है। दोस्तों यहां पर ये रहा ऑनलाइन अप्लाई करने का लिंक, यहां पर आपको क्लिक करना है। दोस्तों यहां पर आप क्लिक करते आ जाएंगे नए पेज पर। यहां पर आप आएंगे तो आपके सामने इस तरीके से इंटरफेस ओपन हो जाएगा। जो जानकारी हमने आपको दी है वो आप यहां पर भी चेकआउट कर सकते हैं। सो फ्रेंड्स यहां पर आपको सबमिट रिज्यूम का बटन दिखेगा, यहां पर आपको क्लिक कर देना है। यहां पर क्लिक करने के बाद में आपके सामने आ जाएगा एक नया पेज। यहां पर आप देख सकते हैं कि एप्पल आईडी आपसे मांगी जा रही है। अगर आप जो है जॉब के लिए अप्लाई करना चाहते हैं तो आपको यहां पर साइन इन करना होगा, लेकिन अगर आपके पास में आईडी नहीं है तो आपको यहां पर क्रिएट your now ID आपको क्रिएट करनी होगी। यहां पर क्रिएट your now पर क्लिक करना है, आपके सामने एक नया पेज ओपन हो जाएगा। ये रहा ऑनलाइन फॉर्म। सो फ्रेंड्स ये रहा ऑनलाइन फॉर्म, आप देख सकते हैं। यहां पर क्रिएट your Apple ID आपको क्रिएट करनी है। यहां पर आप जो है आपका फर्स्ट नेम डालना है, लास्ट नेम डालना है, आपका जो रीजन है, कंट्री है, वो आपको यहां पर सेलेक्ट करना है। यहां पर आपको सभी कंट्रियां देखने को मिल जाएगी, तो आपको यहां पर इंडिया सेलेक्ट करना है। आपका बर्थडे कब है, मतलब कि आपकी डेट ऑफ बर्थ क्या है वो आपको डालनी है, आपका ईमेल आईडी डालना है, आपका पासवर्ड खुद को आपको क्रिएट करना है। यहाँ पर दोनों पासवर्ड आपको वही डालने हैं। पासवर्ड डालने के बाद आपको कंफर्म करना है। उसके बाद में यहाँ पर आपको इंडिया पर देखना है कि यहाँ पर प्लस नाइन वन कहाँ पर है, वो आपको यहाँ पर सेलेक्ट करके डाल देना है। उसके बाद आपको यहाँ पर आपका मोबाइल नंबर डालना है। यहाँ पर आपसे आपका मोबाइल नंबर मांगा जा रहा है तो यहाँ पर आपको फोन नंबर डालना है। और अगर आप वेरीफाई कराना चाहते हैं तो आप मैसेज से भी करा सकते हैं या फिर फोन कॉल से भी। तो आप यहां पर टेक्स्ट मैसेज पर क्लिक रहने दीजिएगा। उसके बाद मोबाइल नंबर डाल करके आपको यहां पर चेकबॉक्स को राइट करना है। उसके बाद ये जो कैप्चा कोड है ये अलग अलग आपकी स्क्रीन पर दिखेगा, तो वो आपको यहां पर टाइप करना है। आप चाहें तो इसे रिफ्रेश भी कर सकते हैं न्यू कोड के माध्यम से, ठीक है। यहां पर आपको क्या करना है, कैप्चा कोड डालने के बाद में उसके बाद आपको कंटिन्यू करना है। बस इस प्रकार आपको क्रिएट करनी है आपकी आईडी। उसके बाद आपको क्या करना है, आपको यहां पर फिर से आना है, आपने जो आपकी क्रिएट की है आईडी वो यहां पर डालनी है और आपको यहां पर रिमेंबर करके आपको यहां पर साइन इन कर देना है, प्रोसीड कर देना है, इस बटन को दबा देना है। उसके बाद आप आ जाएंगे डैशबोर्ड के अंदर। उसके बाद आपको एक एक पोस्ट के लिए आप अप्लाई कर सकते हैं। फर्दर कोई भी वैकेंसी जारी होगी तो आप इसी आईडी के माध्यम से अप्लाई कर पाएंगे। तो दोस्तों यहां पर इस प्रकार आप जो है रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं, अप्लाई कर सकते हैं। सो फ्रेंड्स ये थी आज की वैकेंसी की अपडेट। अगर आपके मन में कोई भी सवाल या शंका हो तो आप हमें कमेंट जरूर कीजिएगा, लेकिन ध्यान दीजिएगा आपका जो रिज्यूम होना चाहिए वो अपडेट होना चाहिए। उससे पहले आप अपडेट करके आप उसे अपलोड कर दीजिएगा, ठीक है। तो अपलोड करने से पहले आप ध्यान दीजिएगा आपका रिज्यूम जो सीवी है वो अपडेट होना चाहिए। कोई भी सवाल या शंका हो फ्रेंड्स इस वैकेंसी के रिगार्डिंग तो कमेंट जरूर कीजिएगा, जवाब देने की पूरी कोशिश करेंगे। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। Thank you so much.